नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग दोस्तों। मैं यूएस खान और आप देख रहे हैं History News Tv. जैसे कि आप जानते हैं कि सहारा से जुड़ी हर एक लेटेस्ट अपडेट अक्सर हम आपके लिए लेकर आते हैं। दोस्तों, आज हम आपके लिए वीडियो बनाने जा रहे हैं सहारा के उन पीड़ितों के लिए बनाने जा रहे हैं जिनका पैसा सहारा की इकाइयों में लगा हुआ है और वो पैसा अभी तक निवेशकों तक नहीं मिला, जिसके लिए सहारा के पीड़ित निवेशक 10 साल से अपने पैसे की मांग को लेकर जूझ रहे हैं। वहीं कुछ कुछ निवेशकों ने उपभोक्ता फोरम में भी अर्जियां डाली हैं, तो कुछ निवेशकों ने EOW में भी यहां पर अब अर्जी डाली है। तो दोस्तों, EOW लगभग 11 दिन से ज़्यादा हो चुके हैं और EOW की जांच इस वक्त सहारा सहारा की सभी ब्रांचों पर चल रही है और जिसमें निवेशकों के हक में जो इस वक्त ये जांच चल रही है उससे पता चल रहा है कि निवेशकों के साथ किस तरीके से सहारा subroto Roy की ब्रांचों पर धोखाधड़ी की जा रही है। इसकी जांच करने के लिए EOW इस वक्त अपने युद्ध स्तर पर कार्य कर रहा है। तो दोस्तों, वहीं कुछ निवेशकों ने ये जानना चाहा है कि EOW क्या है। तो दोस्तों, मैं आपको बताता हूं कि आज EOW किस चिड़िया का नाम है और EOW किसे कहते हैं, EOW की फुल फॉर्म क्या है। कुछ ऐसे ही सवालों के जवाब इस वक्त हमारे कमेंट बॉक्स में भरे पड़े हैं। तो दोस्तों, हम आज आपको बताएंगे कि EOW किस संस्था का नाम है और यह EOW किस तरीके से काम करती है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की लेटेस्ट जानकारी, जो EOW की बड़ी जानकारी हमारे पास इस वक्त उपलब्ध है। तो जिन निवेशकों ने जानना चाहा है कि EOW क्या होता है, तो उनके लिए आज की बड़ी जानकारी। EOW दोस्तों एक ऐसी संस्था है, एक ऐसी संस्था है जो मुख्य रूप से जांच करने का काम करती है, क्योंकि केंद्रीय शासित राज्य दिल्ली में आर्थिक अपराधों की जांच EOW द्वारा की जाती है। जब किसी राज्य में आर्थिक अपराधों से संबंधित जांच करने के लिए कोई भी एजेंसी नहीं होती है या वो सही से काम नहीं कर रही होती है, तो वहां पर EOW की जांच की जाती है। तो इस तरह की जांच करने की पूरी जिम्मेदारी पुलिस को सौंप दी जाती है। इसके बाद पुलिस के द्वारा ऐसे ही मामलों की जांच होती है और वह दिल्ली में EOW संस्था द्वारा को अधिकार है कि भाषा के आर्थिक अपराध प्रकोष्ठ कहते हैं, यानी कि इसकी पूरी जो इसका मतलब है वो अपराध, आर्थिक अपराध प्रकोष्ठ कहते हैं। EOW को एक करोड़ से अधिक की धोखाधड़ी या हेराफेरी के केस में जांच करने की जिम्मेदारी दी जाती है। तो अब दोस्तों आप समझ सकते हैं कि एक करोड़ या सौ करोड़ से ज़्यादा जो यहाँ पर फ्रॉड किए जाते हैं उनकी जिम्मेदारी EOW को दी जाती है। और सहारा subroto Roy के द्वारा यहाँ पर करोड़ों की हेराफेरी की गई है और करोड़ों रुपये का यहाँ पर गबन सेबी और सहारा के बीच में चल रहा है, जिसकी इस वक्त EOW द्वारा जो जांच की जा रही है वो निवेशकों की कुछ कंप्लेन वहाँ पर गई थी, उसको उसके आधार पर यहाँ पर EOW सहारा की ब्रांचों पर अपनी इस वक्त जांच कर रहा है और इस जांच में उनके सामने बहुत अनियमितताएं निकल कर आ रही हैं। जैसे कि आप जानते हैं कि सहारा subroto Roy ने 2011 और 12 से लेकर अब तक निवेशकों को केवल आश्वासनों का झुंझुना ही हाथ में पकड़ा है, लेकिन अगर बात करें पेमेंट की तो पेमेंट देने की बजाय अदर अपनी इकाइयों में कन्वर्ट करने की सलाह यहाँ पर सहारा subroto Roy की ब्रांचों पर प्राय दी जाती है। तो दोस्तों हम बता रहे थे कि EOW क्या चीज़ है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। EOW क्या चीज़ है और ये किस तरीके से काम करती है। नंबर एक, EOW का मतलब क्या होता है ये भी बताएंगे। नंबर दो, EOW की फुल फॉर्म क्या है ये भी बताएंगे। नंबर तीन, EOW के लिए बनाए गए कानूनों से संबंधित जानकारी दोस्तों ये भी हम आपको बताएंगे। नंबर चार, EOW के नियम और अधिनियम और EOW के नियम और अधिनियम के अंतर्गत किस तरह के यहाँ काम किए जाते हैं ये भी हम आपको बताएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। EOW एक ऐसी संस्था है जिसके लिए संविधान द्वारा एक कानून का निर्माण किया गया है। इसके लिए इस संस्था की पूरी कानूनी प्रक्रिया इस इसके सभी अधिकारियों और कर्मचारियों और संविधान से संबंधित चलाई जाती है और यह एक ऐसा कानून है जिसके ज़रिए विदेश में छिपने वाले भारतीय अपराधियों को हिरासत में लेने का काम किया जाता है। इसके अलावा सरकार इस कानून के माध्यम से किसी भी अपराधी की संपत्ति को अधिग्रहण कर सकती है और साथ ही इसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई भी कर सकती है, क्योंकि उसे यह अधिकार संविधान से प्रदान करा रखा है। तो दोस्तों आप जान सकते हैं कि इस वक्त सहारा subroto Roy ने मैडोनिया की जो इस वक्त अपने परिवार को एक नागरिकता दिलवा रखी है, लेकिन वो इस वक्त मजबूर सहारा subroto Roy ने अपने परिवार को दिला दी और ख़ुद ने भी ले ली, लेकिन इनको विदेश जाने पर प्रतिबंध है। और दोस्तों अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि EOW की फुल फॉर्म क्या है। EOW Hindi में उच्चारण अगर इसका करें तो दोस्तों इकोनॉमी का ऑफिस विंग होता है और इसे हिंदी में आर्थिक अपराध प्रकोष्ठ कहा जाता है। इसके अलावा EOW को एक सरकारी संगठन भी कहा जाता है, जो मुख्य रूप से देश के आर्थिक अपराधों से संबंधित फ्रॉडों की जानकारी फ्रॉडों की जांच यहां पर करता है। और EOW क्या होता है? EOW एक ऐसी संस्था है जो मुख्य रूप से जांच करने का काम करती है, जो केंद्रीय राज्य के द्वारा यहाँ पर लगाई जाती है, जिसमें अपराधियों को धरपकड़ और उनकी प्रॉपर्टियों को जो है सीज कर कर उसे बेचने, बेचकर निवेशकों को पैसा दिया जाता है। तो दोस्तों EOW एक ऐसी संस्था है जो संविधान द्वारा एक कानून का निर्माण किया जाता है। इसके लिए इस संस्था की पूरी कानूनी प्रक्रिया इसके सभी अधिकारी और कर्मचारी और संविधान के मुताबिक चलाते हैं। यह एक ऐसा कानून है जिसके ज़रिए विदेश में छिपने वाले भारतीय अपराधियों को हिरासत में लिया जाता है। इसके अलावा सरकार कानून के माध्यम से किसी भी अपराधी की संपत्ति को अधिग्रहण कर सकता है और इसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई भी कर सकती है, क्योंकि यह अधिकार जो है EOW को दिया गया है। EOW का फुल फॉर्म मैं आपको बता चुका हूँ। और दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि EOW के लिए बनाए गए कानूनों से संबंधित जानकारी इस कानून के अंतर्गत वो लोग आर्थिक रूप से अपराधी माने जाते हैं जो 100 करोड़ या उससे अधिक की रकम में धोखाधड़ी करते हैं। और दोस्तों, इस धोखाधड़ी में सहारा subroto Roy भी आते हैं कि यहाँ पर भी करोड़ों की धोखाधड़ी की गई और उस रकम को जब्त करके भारत से फरार या किसी भी तरह की फ्रॉड करने की अगर कोशिश की जाती है तो न्यायिक कार्रवाई से छुटकारा पाने के लिए या देश से में वापस आने के लिए तैयारी भी होती है। तो दोस्तों, कुछ यहाँ पर ऐसी आर्थिक अपराध द्वारा ये कानून के बारे में बताया गया है कि सहारा subroto Roy अगर विदेश जाते हैं या किसी तरीक़ा का वो भागने की कोशिश करते हैं तो EOW उसको विदेश नहीं जाने देगी और चले भी गए तो वहाँ से इनकी टांग घसीट कर लेकर यहीं पर आएंगे। तो EOW के नियम अधिनियम के बारे में दोस्तों उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। और मैं जैसे कि आपको बताता रहता हूँ कि EOW एक ऐसी संस्था है जो एक करोड़ या सौ करोड़ या करोड़ों से ज़्यादा की जहाँ पर फ्रॉड होता है, जहाँ पर यहाँ पर ये हरामखोरी की जाती है इन कंपनियों के द्वारा, तो उनकी सबकी यहाँ पर बखिया उधेड़ने के लिए EOW मौजूद है। तो दोस्तों, अगर EOW में आप अपनी कंप्लेन दर्ज कराना चाहते हैं तो मैं आपको EOW की वेबसाइट के बारे में बता देता हूँ। तो चलिए दोस्तों, आप EOW की वेबसाइट के बारे में नोट कर लीजिए, W W इंद्राज डॉट कॉम विजिट भी कर सकते हैं, यानी कि डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट और हिंदराज डॉट कॉम पर भी आप विजिट कर सकते हैं। आपको यहाँ पर पूरी जानकारी EOW के बारे में उपलब्ध हो जाएगी और यहाँ पर आप अपनी कंप्लेंट डालें, क्योंकि एक यही ऐसी संस्था है जो सहारा और सेबी के खेले में इस वक्त जो अपना इस वक्त एक भूमिका निभा रही है, वो भूमिका दोस्तों एक बहुत बड़ी भूमिका है। उसे छोटी मोटी भूमिका को ना समझें, यानी कि जैसे कि उपभोक्ता फोरम की।